नमस्कार मित्रों, मैं Dr.Mahavir Vyas अपने इस YouTube चैनल में आप सभी का स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, आज हम Constipation यानी कि कब्ज के बारे में बात करेंगे। मित्रों, Constipation हमारे पाचन तंत्र की उस स्थिति को कहते हैं जिसमें कोई व्यक्ति का मल बहुत ही कड़ा हो जाता है और मल त्याग करने में बहुत ही कठिनाई होती है। आज की मॉडर्न और सेडेंटरी लाइफ में कब्ज़ का प्रॉब्लम बहुत ही ज़्यादा पाया जाता है और इससे बहुत ही दिक्कत होती है लोगों को, अपने रूटीन शेड्यूल में भी बहुत ही प्रॉब्लम होता है। इसके कई कारण हैं, जैसे कि जो हमारे बॉवेल्स है यानी कि जो बड़ी आंत है उसकी जो मूवमेंट है, इसको मेडिकल लैंग्वेज में पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट कहते हैं। ये आंत के अंदर रेसे जैसा होता है जो हिलने की क्रिया करते हैं और वो मल को फॉर्म करते हैं और उसको धक्का भी देते हैं नीचे की तरफ। तो अगर ये मूवमेंट बॉवेल की जो अगर स्लो हो जाती है तो एक Constipation के मेन कारण होता है। दूसरा है हमारी सेडेंटरी लाइफस्टाइल। अक्सर जो लोगों को ज़्यादा ऑफिस में काम रहता है, पूरे दिन जो बैठे रहते हैं, आलसी व्यक्ति होते हैं, उनको कब्ज़ का प्रॉब्लम बहुत ही ज़्यादा रहता है। और तीसरा इसका कारण है कि हमारा जो नेचर्स कॉल है, जैसे कभी भी पैखाने जाने की इच्छा हो और आप किसी भी वजह से उसको अटेंड नहीं करते, रोक के रखते, तो जो मल है वो बॉवेल के अंदर ड्राई हो जाता है और उसकी वजह से भी Constipation होता है। और इसका एक और रीज़न है जंक फूड। अगर आप बाहरी तली हुई या पाव ब्रेड ऐसी चीज़ें ज़्यादा लेते तो ये भी Constipation की एक वजह। और कुछ मेडिसिन्स है, जैसे आप अगर आयरन की कोई दवाई ले रहे हैं या रेगुलर बेस पे एंटासिड ले रहे तो ये भी Constipation की एक वजह बनती है। अब देखते हैं इसके सिम्टम्स क्या होते हैं। तो सबसे पहला सिम्टम है डिफ़िकल्टी इन पासिंग स्टूल। आप आसानी से मल त्याग नहीं कर पाते, वो इसका पहला एक सिम्टम है। दूसरा इसका सिम्टम है स्ट्रेनिंग व्हेन पासिंग स्टूल। जब भी आप स्टूल पास करते हैं तो बहुत ही दम लगाना पड़ता है। तीसरा इसका सिम्टम है passing less stool than usual. जितना आ, आ, मल नॉर्मली उसकी जो क्वांटिटी हो, होती है उससे अगर बहुत ही कम मात्रा में आप स्टूल पास करते हैं तो ये भी एक Constipation का सिम्टम है। और इसका चौथा सिम्टम है कि जो मल होता है वो ड्राई हो जाता है, हार्ड हो जाता है और कभी-कभी लंपी हो जाता है। तो ये चार इसके मुख्य लक्षण हैं। और साथ में और भी कभी-कभी लक्षण होते हैं, जैसे पेट में दर्द होना या पेट फूल जाना और कभी साथ में भूख नहीं लगना, ये भी एक इसका सिम्टम है।
जिस किसी को भी Constipation का प्रॉब्लम है तो ज़रूरी नहीं है कि ये दवाई से ही ठीक होता है। आप अपनी लाइफस्टाइल में थोड़ा चेंज लाइए, रेगुलर बेस पे 40-45 मिनट तक वॉकिंग कीजिए। जो आपका डाइट है उसमें जो नेचुरल फाइबर है वो अधिक मात्रा में लीजिए और पानी खूब पिए, 5 से 6 लीटर पानी पिए, इससे भी कब्ज़ ठीक हो जाता है। लेकिन कभी-कभी क्या होता है, किसी को बहुत सालों से Constipation है, बहुत ही वो लैक्सेटिव मेडिसिन या चूरन वगैरह खा रहे और अपने पेट को ज़्यादा ही ख़राब कर लिया है, तो मित्रों होम्योपैथिक जो मेडिसिन है ये आपको ऐसा नहीं है कि टेम्पररी रिलीफ देगी, ये आपका आंत की जो मूवमेंट है, बॉवेल की जो मूवमेंट है, इसको ठीक करती है और कब्ज़ को पूरी तरह से क्योर करती है। तो आइए इसकी कुछ होम्योपैथिक दवाई के बारे में बात करते हैं। सबसे पहली और मोस्ट इम्पॉर्टेंट मेडिसिन है इसकी Nux vomica, Nux vomica 200 potency. इसमें क्या होता है, जो इसके symptom है कि फ्रीक्वेंट और इनएफेक्चुअल अर्जिंग होती है, यानी कि पेशेंट को बार बार जाना पड़ता है, जाने के बाद ऐसा लगता है कि जैसे पूरा मल निकला नहीं, ऐसा सेंसेशन बना रहता है कि अभी वापस जाना पड़ेगा। ऐसे अनसेटिस्फैक्ट्री फ्रीक्वेंट stools होते हैं, दिन में 3 बार 4 बार जाना पड़ता है और अक्सर ये सेडेंटरी लाइफस्टाइल वालों को ज़्यादा सूट करती है। अगर ऐसे symptoms है तो Nux vomica रात को सोने से पहले एक बार 200 पोटेंसी में आ, एक महीने या 2 महीने तक आप कंटिन्यू कीजिए तो आपका Constipation ठीक हो जाएगा। मित्रों इसकी दूसरी मेडिसिन है Alumina-30. Alumina-30 का जो मेन symptom है वो है कि पेशेंट को कई दिनों तक, कभी 3 या 5 दिन तक जाने की बिल्कुल इच्छा ही नहीं होती और जो स्टूल आता है वो सॉफ्ट होने के बावजूद उसको बहुत ही स्ट्रेन करना पड़ता है, बहुत ही जोर लगाना पड़ता है और बहुत डिफ़िकल्टी के साथ स्टूल पास होता है। और अक्सर बच्चों और ओल्ड एज के पेशेंट को ये ज़्यादा सूट करती है। अगर ऐसे symptom है तो Alumina-30 पोटेंसी में सुबह और शाम एक महीने तक चालू रखिए आप, तो इससे ऐसे symptoms है तो क्योर हो जाएगा। तीसरी इसकी मेडिसिन है सिलिशिया, ये बायोकेमिक मेडिसिन है Silicea-12x. Silicea-12x का जो Constipation है उसमें क्या होता है कि इसको पेशेंट को जोर तो बहुत ही लगाना पड़ता है, लेकिन स्टूल बाहर निकलता है, आधा आके फंस जाता है और वापस चला जाता है, वो निकल नहीं पाता। अगर ऐसे symptom है, साथ में ऐसे जो पेशेंट्स होते उनको पसीना बहुत ही ज़्यादा है, पर्टिकुलरली सॉल्स और पाम्स में, और अक्सर लेडीज़ में बिफोर एंड ड्यूरिंग पीरियड्स बहुत ही ज़्यादा अगर Constipation हो तो Silicea-12x पोटेंसी में 4 गोली दिन में 3 बार लंबे टाइम तक चालू रखें, 2 या 3 महीने, तो इससे ऐसे symptom और Constipation क्योर हो जाएगा। मित्रों इसकी चौथी मेडिसिन है Bryonia-30. जो Bryonia-30 है उसमें जो स्टूल होता है बहुत ही लार्ज होता है, बहुत ही हार्ड होता है इतना हार्ड होता है जैसे जला हुआ ब्लैक टाइप स्टूल हो। और अक्सर समर में और भी दिक्कत बढ़ जाती है हॉट वेदर में। अगर ऐसे सिम्टम है तो Bryonia-30 पोटेंसी में सुबह, दोपहर और शाम पाँच पाँच गोली एक या डेढ़ महीने लेने से स्टूल भी सॉफ्ट हो जाएगा और Constipation भी क्योर हो जाएगा। मित्रों, इसकी पांचवी मेडिसिन है Hydrastis-Q, यानी कि हाइड्रेस्टिस का मदर टिंचर। हाइड्रेस्टिस जो है वो बॉवेल की मूवमेंट को रेगुलर करने में बहुत ही हेल्पफुल है और पर्टिकुलरली इसके जो symptom है वो स्टूल जाने के बाद काफ़ी देर तक रेक्टम में, एनस में जलन और ईचिंग रहती है। पर्टिकुलरली साथ में एक और symptom है, पेट में डूबती सी अनुभूति जैसा लगता है, जैसा लगता है कि कुछ तो गड़बड़ है। अगर ऐसे symptom है तो हाइड्रेस्टिस का मदर टिंचर दस बूंद सुबह, दोपहर और शाम आधे कप पानी के साथ आप ले। ये बहुत ही अच्छी मेडिसिन है और आंत को काम करने में काफ़ी हेल्पफुल है। ये भी एक या दो महीने तक कंटिन्यू करना चाहिए। और इसकी लास्ट मेडिसिन है Chelidonium-Q, यानी कि कैलिडोनियम का मदर टिंचर। कैलिडोनियम का जो स्टूल होता है वो राउंड बॉल टाइप होता है, लाइक शीप डंग, जैसे भेड़ या बकरी का गोबर होता है, और साथ में एनस में बर्निंग होती है। अगर ऐसे आठ छोटी छोटी जैसे शीप डंग टाइप का जो स्टूल है, अगर ऐसे कब्ज़ के symptom है, साथ में लीवर का भी वीकनेस है, कभी या पास्ट हिस्ट्री में जॉन्डिस हुआ है, उसके बाद अगर ये Constipation की दिक्कत है तो कैलिडोनियम मदर टिंचर दिन में तीन बार दस बूंद सुबह, दोपहर और शाम आधे कप पानी के साथ लीजिए। इससे आपको Constipation में काफ़ी फ़ायदा मिलेगा। साथ में आप जैसे मैंने बताया कि वॉक रेगुलर कीजिए, कम से कम चालीस या पैंतालीस मिनट। खाने में हरी सब्जियां और नेचुरल फाइबर ज़्यादा लीजिए, तो इससे Constipation हमेशा के लिए ठीक रहता है। आशा है आपको मेरा ये वीडियो यूज़फुल लगा होगा। कृपया मेरा चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को भी ज़रूर दबाएं। नमस्कार, जय हिंद।